जब मैं छोटी थी तो घर में कोई व्रत रखने वाला त्यौहार आता था तो सबसे पहले मेरी दादी क्या करती थी, वो सबसे पहले साबूदाना और कच्चे आलू की इस तरह से वड़ा बनाकर रख देती थी। तो हम लोग क्या करते थे, व्रत रखते थे तो सिर्फ भून कर इसे खाना रहता था। बहुत आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो मैंने सोचा क्यों ना ये रेसिपी आप लोग के साथ में आज मैं शेयर कर दूँ, क्योंकि बहुत सारे व्रत वाला त्यौहार आने वाली है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है एक बड़ा सा बर्तन और मैं यहाँ पे ली हूँ एक कप भर के साबूदाना। तो आपके पास जो भी साबूदाना है आप ले सकते हैं। तो एक कप मैंने साबूदाना डाल दिया है। अब आधा कप साबूदाना और लेंगे। टोटल पूरा डेढ़ कप साबूदाना का इस्तेमाल मैंने किया है। अब इसमें पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद में साबूदाना को एक पानी इसको अच्छा से धो लेंगे, क्योंकि साबूदाना में ना थोड़ा सा गर्दा रहती है, स्टार्च रहती है, तो धोने से वो निकल जाएगी और साबूदाना पूरी तरह से क्लीन हो जाएगी। तो इसमें का जो पानी है निकाल देते हैं और दूसरा पानी मैं ले ली हूँ। तो देख सकते हैं कि साबूदाना पूरी तरह से एकदम साफ सुथरी और क्लीन हो गई है। अब साबूदाना को हम रख देते हैं फूलने के लिए। जब तक साबूदाना फूलेगी हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं ली हूँ थोड़े बड़े बड़े साइज में कच्चा आलू। आलू को छील लेना है, इसका जो ऊपर का छिलका है हटा देना है। तो यहाँ पर मैं कच्चा आलू का भी इस्तेमाल करूँगी और बॉयल किया हुआ आलू का भी इस्तेमाल करूँगी। तो अभी फ़िलहाल कच्चा आलू हम लेंगे और इसका छिलका हटा देंगे। छिलका हटाने के बाद में आलू को हम करेंगे कद्दूकस। तो पानी में हम कद्दूकस करेंगे ताकि आलू काला ना पड़े। तो चलिए इसे कद्दूकस कर लेते हैं। तो आप चाहे तो बारीक कद्दूकस से या थोड़े मोटे मोटे साइज़ की जो लच्छे लच्छे निकलती है ना, उससे भी कर सकते हैं। तो मैं थोड़े मोटे मोटे जो छेद की कद्दूकस है उससे कर रही हूँ ताकि थोड़े मोटे मोटे और बड़े बड़े साइज़ में लच्छे निकले। तो सभी आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है, देख सकते हैं। कद्दूकस करने के बाद में अब आलू को हम अच्छा से धो लेंगे ताकि इसमें जो स्टार्च है ना पूरी तरह से निकल जाए। आलू को अब इसको मसल मसल कर इसको धो लेना है ताकि इसमें का जो स्टार्च है ना पूरी तरह से निकल जाए। तो आलू को पानी में से निचोड़ते हुए हम निकाल लेंगे दूसरे बर्तन में। तो आलू देख सकते हैं थोड़े लंबे लंबे एकदम लड़छे लड़छे हैं। इस तरह से आलू को कद्दूकस करना है।
ये पानी देख सकते हैं कितना गंदी हो गई है। अब दूसरे पानी से भी हम इसे एक पानी और धो लेंगे ताकि आलू पूरी तरह से एकदम क्लीन हो जाए, एकदम साफ हो जाए। तब हम वड़ा बनाएंगे तो हमारी जो वड़ा बनेगी बहुत ही ज़्यादा क्लीन बनेगी, एकदम सफ़ेद सफ़ेद बनेगी। तो पानी को हाथों से निचोड़ लीजिएगा अच्छा से। निचोड़ने के बाद में देख सकते हैं आलू की जो लरछे है एकदम साफ हो गई है इस तरह से। अब चलिए चलते हैं हम गैस की तरफ, क्योंकि आलू को हल्का सा ना पानी में उबालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन लिया है, उसमें मैंने डाल दिया है आधा लीटर पानी। पानी को गर्म कर लेना है और सभी आलू की लरछे को पानी में डाल देना है। तो आलू को हल्का सा इसको पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का सा आलू दबने लगे बस उतना पकाना है। गैस का फ्लेम हाई करेंगे और एक उबाल आने तक आलू को अच्छा से पकाकर तैयार करेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे व्रत में खाने वाला नमक, यानी सेंधा नमक। अगर आप बिना व्रत का बना रहे हैं तो बिना व्रत का नमक आप ले सकते हैं। अगर व्रत में बना रहे हैं तो आप व्रत का नमक डालिएगा। तो देख सकते हैं पानी में एक उबाल आ गई है। अब आलू को हम चेक कर लेते हैं। तो आलू को बहुत ज़्यादा मैश ना हो, हल्का सा ये टाइट रहे, उतने पे ही आलू को हम निकाल लेंगे और गैस को कर देंगे बंद। चलिए आलू को हम निकाल लेते हैं। आलू अच्छा से पक गई है और गैस को कर देते हैं बंद और पानी को छान लेते हैं। पानी को छानने के लिए एक जाली वाली छलनी में सभी आलू को डाल देना है और डालने के बाद में अब इसे ऐसे रख देना है ताकि इसमें का जो पानी है एक्स्ट्रा सभी पानी निकल जाए। तो देख सकते हैं आलू पूरी तरह से ये नरम नहीं हुई है, मतलब आलू पूरी तरह से इसको पकाना नहीं है, हल्का टाइट रखना है। अब यहाँ पर साबूदाना जो है अच्छा से फूल गई है, देख सकते हैं छोटे छोटे साइज में थी और फूल कर ये बड़े बड़े साइज में हो गई है। इसको दबाएंगे ना तो ये साबूदाना मैश हो जाएगी, उतना ही इसको भिगोना है। तो साबूदाना को सभी पानी में से छान कर निकाल लेना है, पानी बिल्कुल भी ना रहे, पानी को हल्का सा इसको निचोड़ते हुए निकालना है ताकि पानी पूरी तरह से निकल जाए। अब इसमें डालेंगे उबला हुआ आलू। तो यहाँ पर मैं चार उबला हुआ आलू का इस्तेमाल की हूँ, पहले से उबाल कर मैंने रख दिया था, ठंडी हो गई है। और इसको हाथों से मसल कर या तो आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। तो उबला हुआ आलू ज़रूर से डालिएगा, क्योंकि इसको स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा, इससे जो हमारी sabudana ki vada बनेगी ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो सभी आलू को मैंने मैश करके डाल दिया है। अब इसमें डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ आलू जो मैंने पका कर रखा था, पानी पूरी तरह से निकल गई है। अब इसमें डालेंगे कुछ मसाला। तो यहाँ पर तीखा के लिए मैंने डाला है एक चम्मच भर के छोटी चम्मच से कुटा हुआ लाल मिर्च का पाउडर, साथ में मैंने डाला है व्रत में खाने वाला नमक यानी सेंधा नमक।
साथ में डालेंगे धनिया की पत्ती और इसी के साथ में हम डालेंगे एक चम्मच भर के जीरा। अब इन सब चीज़ों को अच्छा से मिला लेना है। कम मसाला में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी साबूदाना वड़ा बनती है। आप चाहे इसको चिप्स भी बोल सकते हैं और वड़ा भी बोल सकते हैं। महीनों तक आप इसको बनाकर स्टोर कर कर रख दीजिए। आप बिना व्रत का भी इसे बनाकर खा सकते हैं। चाय के साथ में या तो चटपटा आपको कुछ खाने का मन करे तो ये झटपट से बन जाती है और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। इसको आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं साबूदाना आलू पूरी तरह से अच्छा से मिल गई है। अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा लेंगे और इस तरह से हाथों से दबाते हुए रोल बनाएंगे। तो इस तरह से बनाने से बहुत आसानी से बन जाती है और बहुत फटाफट बनती है। अब कोई भी बर्तन लेंगे, थाली, परात या तो कोई ट्रे लेंगे और इसको छोटा-छोटा इस तरह से हाथों से वड़ा बनाकर तैयार करेंगे। तो मैं थाली में बना रही हूँ फ्रेंड, और इसे धूप में रख देना है। दो दिन के लिए धूप में इसको रखेंगे ना तो बहुत अच्छा से ये सूख जाएगी। तो कड़ी धूप में इसको रखना है और दो दिन के बाद का वीडियो मैं आप लोग को दिखा रही हूँ। तो देख सकते हैं ये वड़ा कितना अच्छा से सूख गई है। तो यहाँ पर वड़े को स्टोर करने के लिए ना अच्छा से सुखवाइएगा, नरम बिल्कुल भी ना रहे, एकदम कड़क सुखवाइएगा। तो इस तरह से सुखवाने के बाद में चलिए अब इसे अब हम फ्राई करेंगे। और पहले इसको मैं दिखा दूंगी आप लोग को तोड़कर कि ये जो बड़े हैं कितना अच्छा से सूख गई है। तो मैंने बनाया था थोड़े बड़े-बड़े साइज़ में, सूखने के बाद में ये छोटे-छोटे साइज़ में हो गई है। देख सकते हैं एकदम कुरकुरा है एकदम। और आप इसे ना स्टोर करके रख दीजिए महीनों तक, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। जब मन करे आप चाय के साथ भी बना सकते हैं या कोई व्रत रहे तो भी आप इसे फ्राई करके खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगती है खाने में। एक बार बना लिए तो इसे आप बार-बार बनाने के लिए सोचेंगे, बहुत बढ़िया बनती है। तो एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा फ्रेंड। तो बड़े हमारी बनकर तैयार हो गई है, पूरी तरह से सूख गई है। चलिए इसको हम फ्राई भी करके आप लोग को दिखा देते हैं। तो फ्राई करने के लिए अगर आप व्रत में बना रहे हैं तो आप घी ले सकते हैं या जो भी तेल आप व्रत में खाते हैं वो तेल ले सकते हैं। जैसे तेल अच्छा से गर्म हो जाए, गैस का फ्लेम हाई रखना है और साबूदाना का जो पापड़ है <laughs> यानी बड़े हैं, तेल में या घी में डाल देना है। बस आधी मिनट के बाद में ये बड़े जो है ना फूल के दो गुना बढ़ जाएंगी। तो देख सकते हैं जो बड़े हैं ना फूल के बड़े-बड़े साइज में हो गई हैं और एकदम क्रिस्पी करारा एकदम खस्ता और खाने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया टेस्ट आती है। तो सभी बड़े को इस तरह से फ्राई कर लेना है। फ्राई करके भी आप इसे चार से पाँच दिन तक रखकर डब्बे में खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है।
तो कैसी लगी साबूदाना और आलू की ये बड़े की रेसिपी? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा और पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर ज़रूर से करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जो फ्रेंड नहीं किए हैं अभी तक तो ज़रूर से कर लीजिएगा। sabudana ka vada, चिप्स, पापड़ आप सभी ने बहुत बार बनाकर खाए। मैंने सोचा कि आज मैं अपने दादी की रेसिपी शेयर कर दूं। बचपन में मेरी दादी इस तरह से बनाया करती थी, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती थी खाने में। और ख़ास बात ये थी कि एक बार इसे बनाकर रख दो सुखवा करके और महीनों तक खाओ, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। और खाने में इतनी ज़्यादा चटपटा और टेस्टी है कि आप एक बार बनाकर खा लिए तो मेरी गारंटी है बार बार बनाएंगे। तो ज़रूर से ट्राई करिएगा। फिर कल मिलेंगे, तब तक।